Hello viewers, Anana creations में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे apple and grapes detox water, है ना। इसे बनाना बहुत ही आसान है। ये DETOX WATER लेने से हमारी बॉडी डिटॉक्सिफाई हो जाती है, यानी हमारी बॉडी के सारे टॉक्सिन्स धीरे-धीरे ख़त्म हो जाते हैं। या इसके साथ-साथ हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो, आईसाइट वीक हो या डल एंड डैमेज स्किन हो, तो इन प्रॉब्लम्स के लिए भी ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है, है ना। आज का हमारा ये apple and grapes detox water ख़ास flat belly के लिए बनाया गया है। अगर हमें एक्स्ट्रा फैट की प्रॉब्लम हो और हम flat belly करना चाहते हो, अपना वज़न कम करना चाहते हो, तो ये ख़ास DETOX WATER इसी काम के लिए बनाया गया है, है ना। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ APPLE का यूज़ किया है, जो विटामिन्स, मिनरल्स, मैग्नीशियम, कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, है ना। इसके साथ हमने यहाँ GRAPES लिया है, जो विटामिन ए, विटामिन डी और विटामिन सी का रिसोर्स होता है, है ना। इसके साथ साथ हमने यहाँ जिंजर यूज़ किया है। जिंजर में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, है ना। इसके साथ साथ हमने यहाँ मिंट भी यूज़ किया है। मिंट में फाइबर्स होते हैं जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, है ना। इसे बनाने के लिए हमें हमेशा कांच की बोतल, कांच का ग्लास या कांच का जग ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि अगर हम किसी मेटल पॉट का यूज़ करते हैं तो इन मेटल का हमारे फ्रूट्स या वेजिटे-, वेजिटेबल के साथ केमिकल रिएक्शन होने का ख़तरा बना रहता है, है ना। इसे यूज़ करने का या कंज्यूम करने का सिंपल तरीका ये है कि हमें सुबह यानी दोपहर एक बजे से शाम के सात बजे तक इसे इंटेक करना चाहिए, क्योंकि इसी दौरान ही हमारे शरीर का मेटाबॉलिज्म बिल्कुल सही काम करता है, है ना। इसे बनाने के बाद हमें इसे तीन से चार घंटे के बाद यूज़ करना चाहिए, लेकिन हमें इसे ओवरनाइट के लिए नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे ओवरनाइट के लिए रखते हैं तो हमारे फ्रूट्स या वेजिटेबल का फर्मेंटेशन होने का ख़तरा बना रहता है और हमारा DETOX WATER बहुत जल्द ख़राब हो जाता है, है ना। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए APPLE slices 15 to 20, GRAPES 2 cups, ginger 5 to 6 slices, mint leaves 7 to 8। बस, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ये ग्लास जार लेंगे, उसके बाद हम इसमें ये GRAPES डाल देंगे, है ना। उसके बाद हमें इसके अंदर ये APPLE के स्लाइसेस डालना है। ये हमने इसमें धीरे-धीरे करके APPLE के स्लाइसेस डाल दिए। फिर हम इसमें 8 से 10 मिंट लीव्स डालेंगे, है ना। उसके बाद हम ये जिंजर के स्लाइसेस इसके अंदर छोड़ देंगे। उसके बाद हमें इसमें 300 एम एल पानी डालना है, है ना।
ये हमने इसमें तीन सौ एम एल पानी डाल दिए है। इसका जार का ढक्कन हम बंद कर देंगे। उसके बाद हम इसे हल्का सा शेक करेंगे और फिर हमें इसे चार से पाँच घंटे के लिए असाइड रखना है, ताकि इन फ्रूट्स का जूस या एक्सट्रैक्ट इस पानी में अच्छी तरह से उतर जाए, है ना।
हाँ माँ।
हमें इसे ओवरनाइट के लिए बिल्कुल नहीं रखना चाहिए, क्योंकि अगर हम इसे ओवरनाइट के लिए रखेंगे तो इसका पानी के साथ फर्मेंटेशन हो जाएगा और हमारा पानी ख़राब होने का ख़तरा बना रहता है। ये हमें इसमें एक से दो ग्लास वाटर मिल जाएगा। जब भी हम यूज़ करें उसके बाद हम उसमें फिर से दूसरा नया ताज़ा वाटर डाल सकते हैं।
हाँ माँ।
हमें इसमें ये बात ध्यान रखना चाहिए कि हम जब भी इसमें नया ताज़ा वाटर डालें तो हम इसमें रेगुलर वाटर डालना चाहिए, नल का या मटके का पानी डालना चाहिए। हमें इसमें फ्रीज़र या फ्रिज का पानी यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम यहाँ ये DETOX WATER एकदम नेचुरल बना रहे हैं, है ना। तो आप भी अपना DETOX WATER घर पर बनाइए और अपने अनुभव ANANA CREATIONS के साथ शेयर कीजिए, है ना।
हाँ माँ।
एक बार फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हाँ, मेरे वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना, है ना। Thank you.